नमस्कार दोस्तों, विकास चौधरी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल FooxyFree में लेकर आया हूं आपके लिए कमाल की वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो किसान भाइयों के लिए एकदम खास होने वाली है। जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं, जैविक खाओ जैविक जैविक खाओ जीवन बचाओ। ठीक है, तो दोस्तों आज हम आए हैं बेहड़ा सादात, जिला मुजफ्फरनगर, राकेश जी के पास। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं यहाँ पे जी, ये जी दस दस से पंद्रह तरह की खेती कर रहे हैं, वो भी बिल्कुल ऑर्गेनिक। और इनकी फसलें मैं देख के आया हूँ बहुत ही जो लाजवाब हैं। गुड़ का उत्पादन ऑर्गेनिक कर रहे हैं, गन्ना भी ऑर्गेनिक तरीके से उगाते हैं, केंचुआ खाद भी बनाते हैं। जानेंगे इनसे सारा कुछ। तो राकेश जी अपने बारे में थोड़ा पहले बताइए।
हाँ, मैं राकेश कुमार, मेरा गांव बेड़ा सादात, मुजफ्फरनगर से तीस किलोमीटर दूरी है और मैं लगभग दो साल से जैविक खेती कर रहा हूँ। 2017 में सुभाष पालेकर जी का शिविर किया था मैंने और उस शिविर करने के बाद मैं दिसंबर सत्रह में मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं केमिकल यूज़ नहीं करूँगा किसी भी चीज़ में।
सर क्या ये आइडिया कैसे आया आपके? थोड़ा डिटेल
ये आइडिया जैसे ही, हालांकि मैं बी एस सी ए जी और post graduate diploma in agriculture extension management किया हुआ हूँ, तो सब कुछ जानते हुए इस रासायनिक खेती के प्रति इतना घृणा नहीं थी जितनी उन्होंने पालेकर जी ने बताई। और देखो, ज्ञान तो कहीं से भी कभी भी मिल सकता है। आदमी जन्म से लेकर और मृत्यु पर्यंत तक ज्ञान जानता रहता है, सीखता रहता है। तो पालेकर जी से ऐसा जानकारी मिली कि रासायनिक खेती करना बहुत ही इस धरती माता के लिए, वातावरण के लिए, जीव जंतुओं के लिए, अपने लिए बहुत घातक है। वहीं से मुझे प्रेरणा मिली और मैंने प्रॉमिस कर लिया कि मैं रसायन का प्रयोग, उर्वरक और पेस्टिसाइड का प्रयोग खेती में नहीं करूँगा। तभी से मैंने आकर एक देसी गाय खरीदी आते ही दिसंबर सत्रह में, और एक देसी गाय लगभग 150 बीघे की खेती कर सकती है। उसके गौमूत्र से और उसके गोबर से, दोनों से जीवामृत बनाते हैं, घन जीवामृत बनाते हैं, बीजामृत बनाते हैं। उसका प्रयोग करके खेती में मैंने काम में लिया और धीरे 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 करके आज ये स्थिति है कि बहुत ही बढ़िया उत्पादन शुरू हो गया। उत्पादन में स्वाद भी है, बहुत तरह के जीव, लाभकारी जीव जो किसान के मित्र हैं वो फसल में दिखाई देने लगे, केंचुआ ज़मीन में बढ़ गया और रसायन की कोई ज़रूरत अब नहीं है हम लोगों को।
अच्छा सर, हमारे दर्शकों को बताइए, शुरू शुरू में आपको जैविक जो शुरू शुरू में तो आप मतलब बहुत सारे दवाओं का प्रयोग सभी करते हैं, तो शुरू शुरू में कुछ दिक्कत आई उपज में?
उपज में शुरू में परेशानी हुई क्योंकि आदत केमिकल की पड़ रही थी, ज़रा सा वो डाल दिया हमने यूरिया या डीएपी डाल दिया तो कलर दिखाई देता, लेकिन वो कलर ऐसा था कि हरापन ज़्यादा था, फसल बढ़ती थी, लेकिन वेजिटेटिव ग्रोथ होने पर वो मुलायम होता था, वो फसल गिरती थी, फिर उसमें कीड़े मकोड़े प्रकोप ज़्यादा करते थे, फिर दवाई लाते थे हम। यानी जो कमाई हमारी है वो दुकानदार के लिए या या हाँ खाद वाली कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ में या जिंक सल्फेट जहाँ से भी लेते हैं वहाँ पे सब खर्च हो जाती थी, किसान को कुछ नहीं बचता था।
दवाइयों में वेस्ट हो जाती थी सारी।
आज हमारी स्थिति है कि हम कोई भी एक रुपए का भी रसायन दुकान से नहीं लेते, ना फर्टिलाइज़र, घर पे ही हम बनाते हैं, दवाई भी बनाते हैं और उर्वरक के रूप में जीवामृत भी बनाते हैं, घन जीवामृत भी बनाते हैं, उसका प्रयोग हम करते हैं।
खेती में सर क्या डालते हैं मेन जैविक?
खेती में मेन रूप से जैविक लगभग सोलह साल पूर्व में मैंने केंचुए का काम शुरू किया, छोटे स्तर पर ही चार बेड बनाए थे।
जी।
उसके पाँच छः साल बाद बीस बेड और बनाए और लगभग 2015 में मैंने लगभग चालीस बेड और बनाए।
जी।
इस समय मेरे पास में साठ बेड हैं और मैं उनमें केंचुआ खाद बनाता हूँ, केंचुआ खाद प्रयोग करता हूँ, जो मेरे से उपयोग से बच जाता है वो मैं विक्रय करता हूँ।
अच्छा सर, यहाँ से किसान लोग ले जाते हैं?
हाँ, यहाँ से किसान लोग ले जाते हैं, जो नर्सरी करते हैं या पॉली हाउस करते हैं, वो अपने आराम से यहाँ से ले जाते हैं।
अच्छा, हमारे दर्शकों को बताइए आप कितने प्रकार की खेती जैविक कर रहे हैं?
लगभग मेरे पास बागवानी है, अमरूद है, अमरूद के साथ में मेरे पास बीस तरह के फलदार पेड़ हैं, बीस बाईस तरह के। अमरूद पाँच तरह के हैं, आम पाँच तरह के हैं, नींबू है, आड़ू है, उसमें अनार है, अंगूर है, उसमें आपका कटहल है। इसी तरह मिला के बीस इक्कीस प्रकार के फलदार पेड़ हैं। लगभग दो साल हुए हैं अभी लगाए हुए।
जी।
पहली बार बरसात में ही, इसी बरसात 2019 में मुझे पहली फसल मिली और बहुत ही स्वादिष्ट अमरूद आया।
हाँ सर, हमने देखा है आपने फलों के पेड़ भी लगाए हैं और बीच बीच में बहुत सारी खेती की है, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताएँ।
हाँ, इसके बारे में ये है, मुख्य रूप से प्रकृति में सब कुछ है, प्रकृति में किसी चीज़ की कमी नहीं है। जैसे हमने बागवानी लगाई, बागवानी में बीच में हमने दलहन लगाई। दलहन ये है वायुमंडल से नाइट्रोजन खींच के उसमें नीचे अपनी जड़ों में वो गांठें बनाती हैं और गांठ से जो पौधों की खुराक है नाइट्रेट वो मिलती है। वो हमें कहीं अन्यत्र डीएपी से या एनपीके से या यूरिया से देने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अच्छा, दाल भी लगाई है आपने, टमाटर भी लगाए हैं, आलू भी लगाए हैं।
हाँ हाँ।
तो सर ये नील गाय जैसे कि हमारे यहाँ बहुत बड़ी समस्या है, तो इसका इस नील गाय से बचाव अपनी फसल का आप कैसे करते हैं?
हाँ, नील यहाँ पे जंगली पशुओं का काफ़ी नुकसान होता है। उनसे बचाने के लिए हम लोगों ने लगभग आज से दस बारह साल पहले इसकी फेंसिंग कराई थी।
जी।
पहले ब्लॉक द्वारा कराई थी, लेकिन वहाँ पे उसमें फिर हमने पिलर उसके सीमेंट के लगाए, वो हमने लगभग पाँच तार से फेंसिंग कर रखी है। हमारी नील गाय से हमारी फसल सुरक्षित है।
कमाई की तो कितनी कमाई हो रही है सर ऑर्गेनिक से? और हमारे दर्शकों को ये भी बताया कि आपकी जो जैविक खेती का की मतलब जो फसल है वो कहाँ पे आप अपना माल बेचते हैं, कुछ अलग तरीके से बेचते हैं कि फिर ऐसे ही?
हाँ, शुरू शुरू में थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि गांव में तो इसके ग्राहक नहीं मिलते, जो समझदार हैं वो एकदम से पकड़ते हैं, और जो भाव वो रासायनिक उत्पाद के हैं उससे दुगने दाम किसान को मिलते हैं। इसके लिए हम लोगों ने शहर में, बड़े शहरों में जैसे हरिद्वार है, मुजफ्फरनगर है, नोएडा है, वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है और ये अपना उत्पाद हम वहाँ पे पहुँचाते हैं और वहाँ से बिक्री हो जाती है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा महोत्सव मनाए जाते हैं, प्रदर्शनी आयोजित की जाती हैं, मेले आयोजित की किए जाते हैं, वहाँ पे अपना स्टॉल हम लोग लगाते हैं और प्रचार प्रसार होता है और सामान का विक्रय भी वहीं से होता है। इसके दाम हमें लगभग रासायनिक से दुगने दाम मिलते हैं। जैसे गेहूं की बात करें, बंसी गेहूं हम बोते हैं, उसका भाव कहीं भी पूरे इंडिया में देख लें चार हज़ार रुपये से छः हज़ार रुपये कुंटल का भाव है, कहीं भी आप बेच सकते हैं।
जी। जी।
उसमें ये नहीं है कि कोई सौदेबाजी हो, ये जैविक उत्पाद में कोई सौदेबाजी नहीं होती है। ऐसे ही चावल में है, ऐसे ही फल में, यहाँ से सौ रुपये किलो अमरूद गया है और यहीं पे आ गए लेने के लिए, और धीरे धीरे ऐसे ही प्रचार प्रसार होता है और धीरे धीरे लोगों को जानकारी मिलती है, तो ऐसे ही किसान को कोई दिक्कत अपना उत्पाद बेचने में नहीं आती है।
जी। तो कुछ सर कुछ हमारे दर्शकों का बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं। चलो सर आप तो ऑर्गेनिक खेती करते हैं, जो आपके पड़ोसी हैं वो ऑर्गेनिक खेती नहीं करते, तो अपनी फसलों का बचाव आप कैसे करते हैं?
हाँ, ये मेन समस्या।
ये बहुत ये बहुत मेन समस्या है सर, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं इसके।
हाँ, ये मेन समस्या है। इससे बचाव के लिए जैसा कि उत्तर प्रदेश राज्य जैविक प्रमाणीकरण संस्थान है लखनऊ में, उनके द्वारा समय समय पर निर्देश दिए गए। वहाँ से एक टीम आई थी, उन्होंने यहाँ पे देखा और बताया, निर्देश दिए कि इस अनुसार आप करें। खेत के आप तीन मीटर चारों तरफ तीन मीटर फसल छोड़ के अपना अपनी फसल बोएं, मेड़ ऊंची रखें ताकि आपका पानी बाहर ना जा सके और दूसरे पड़ोसी खेत का पानी जो कि रासायनिक खेती कर रहा है उसका पानी आपके खेत में ना आ सके। तो ये बचाव के साधन है, इसे अपनाने बहुत ज़रूरी हैं जैविक किसान के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और किसान भाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा ये जानकारी दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलता है ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन।